दोस्तों, आज की achook marak samagri क्लास में हम लोग एक से लेकर 10 अक्टूबर तक के करंट अफेयर्स को कंप्लीट करेंगे। यह करंट अफेयर्स सभी स्टेट पीसीएस के साथ साथ जो भी एक दिवसीय परीक्षाएं हैं सभी के लिए महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। जान फांसे दोस्तों नॉर्वे के साहित्यकार हैं, याद रखिएगा नॉर्वे के हैं। साहित्य का नोबेल मिला है इनको। ट्रिक कैसे याद रखना है, किस ट्रिक के माध्यम से, तो जान फांस दी किसमें, साहित्य में, तभी इनको नोबेल पुरस्कार मिला है। 10 दिसंबर को नोबेल पुरस्कार का वितरण होता है क्योंकि अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि होती है इसी दिन, ये भी याद रखिएगा। नरगिस मोहम्मदी दोस्तों, नरगेसी इनका नाम है, कहीं कहीं आपको नरगेसी मिलेगा, नरगेसी ही है। खैर हमको तो एक वर्ष के लिए ही याद याद रखना है। शांति का नोबेल मिला है, महिला अधिकारों की वकालत की है, इसलिए इनको यह पुरस्कार दिया गया। सबसे युवा जो व्यक्ति हैं शांति का नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली, वो मलाला यूसुफजई हैं। बात करें नर नरगेसी की तो ये ईरान की हैं। फिर बरवेस्टनिक दोस्तों रूस की मिसाइल है, परमाणु मिसाइल है, इसका सफल परीक्षण किया, इसीलिए ये चर्चा में रही है। सरमत भी दोस्तों रूस की ही मिसाइल है। आईसीबीएम बोले तो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, इस पर काम कर रहा है रूस। राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की बात करें तो सरकार ने गठन को मंजूरी दे दी है, घोषणा कर दी है। उत्पादन की बात करें तो हल्दी उत्पादन में महाराष्ट्र पहले स्थान पर है और तेलंगाना दूसरे स्थान पर है। वर्ल्ड लेवल में बात करें दोस्तों तो उत्पादन, उपभोग और निर्यात, प्रोडक्शन, कंजप्शन और एक्सपोर्ट तीनों के मामले में इंडिया पहले स्थान पे है। प्रोडक्शन के मामले में पूरे वर्ल्ड का 75% इंडिया प्रोड्यूस करता है, याद रखिएगा। मॉनेटरी पॉलिसी की बात करें दोस्तों, आरबीआई जारी करती है, ये भी याद रखिएगा। द्विमासिक प्रति दो बार, प्रति दो माह पर एक बार मॉनेटरी पॉलिसी जारी की जाती है, जिसमें सरकार, माफ़ कीजिएगा, जिसमें आरबीआई जो है कुछ अपनी रेट्स हैं, जो दरें हैं, उनको घटाती बढ़ाती है। उनमें repo rate, reverse repo rate, bank rate और सीआरआर, एसएलआर जैसे टूल्स शामिल हैं। मॉनेटरी पॉलिसी की बात करें दोस्तों तो इसमें छः मेंबर होते हैं और इन मेंबरों में एक चीफ होता है, वो कौन होता है दोस्तों, आरबीआई का गवर्नर, मतलब शक्तिकांत दास। रेपो रेट की बात करें दोस्तों, एनसी बोले तो नो चेंज, इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है, साढ़े छः प्रतिशत है, याद रखिएगा। रिवर्स रेपो रेट तीन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत, बैंक रेट छः दशमलव सात पाँच प्रतिशत और सी आर आर इसको याद रखिएगा चार दशमलव पाँच प्रतिशत और S L S L R अट्ठारह प्रतिशत है। सी आर आर दोस्तों अक्सर फिक्स रहता है, जल्दी बदलाव नहीं होता है, इसलिए इन दोनों को याद रखिएगा, C R R, S L R दोनों को। रेपो रेट की बात करें दोस्तों, आरबीआई जो है, जो अन्य बैंकों को कम अवधि के लिए जिस दर पर लोन देता है उसको रेपो रेट कहते हैं। रिवर्स रेपो रेट की बात करें दोस्तों, आरबीआई लोन देता तो है ही, इसके साथ लेता भी है, जो अन्य बैंक हैं उनसे लेता भी है। तो जिस रेट पर लोन लेता है दोस्तों उसको कहते हैं रिवर्स रेपो रेट। ठीक है, तो स्वाभाविक सी बात है कि ये रेपो रेट से कम ही होगी, क्योंकि आरबीआई अपनी वाली दर से कम पर लोन लेना चाहेगा। बैंक रेट दोस्तों लंबी अवधि के लिए लोन देता है, किनको? अन्य बैंकों को। कौन? आरबीआई। इस तरह से याद रखिएगा। केंचुआ की बात करें, पहले पूसा देख लेते हैं। पूसा फोर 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 क्या है दोस्तों? धान की प्रजाति है। पंजाब में इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। क्यों दोस्तों? क्योंकि इससे पराली उत्पादन ज़्यादा हो रहा था, पानी का स्तर कम हो रहा था, बोले तो पानी की खपत ज़्यादा हो रही थी, इसलिए इस प्रजाति पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। ro aro में इस तरह के सवाल अक्सर पूछ लिए जाते हैं। इस पर दोस्तों एक वीडियो पूरी बना दी है जिसमें आपको पूरी स्ट्रेटजी बताई गई है। तीन महीने का काम, सौ प्रतिशत परिणाम, यदि उसको फॉलो कर लिया तो काम हो जाएगा। केंचुआ की बात करें दोस्तों, किसान मित्र कहते हैं इसको, 140 मिलियन टन प्रति ईयर फूड प्रोडक्शन कर सकता है, उसकी क्षमता है 140 मिलियन टन प्रति ईयर। ठीक है, ये शोध में जानकारी प्राप्त हुई है, याद रखिएगा। ये फूड प्रोडक्शन खुद नहीं करेगा दोस्तों, ये जो किसान हैं उनके फूड प्रोडक्शन में इतनी भूमिका निभा सकता है यदि ये अपनी भूमिका अच्छे से निभाए तब, याद रखिएगा। पनीर को जीआई टैग दिया गया दोस्तों, कलारी पनीर जो कि जम्मू कश्मीर का है। इसके साथ ही एक चुरपी पनीर है जो कि अरुणाचल प्रदेश का है। ये दोस्तों याक के दूध से प्राप्त किया जाता है, ये भी याद रखिएगा, चुरपी पनीर। कामेंग जिला की मोनपा जनजाति द्वारा दोस्तों इस पनीर को तैयार किया जाता है, खाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। सामिया सुलूहू हसन दोस्तों तंजानिया की राष्ट्रपति हैं, पहली महिला राष्ट्रपति हैं, इंडोनेशिया की यात्रा पर हैं, इसलिए ये चर्चा में रही हैं। सामिया सुलूहू हसन। कैपिटल इसकी दोस्तों डोडोमा है, तंजानिया की कैपिटल डोडोमा। सिक्स जी लैब दोस्तों, इंडिया की पहली सिक्स जी लैब कहाँ स्थापित की गई है? बेंगलुरु में। किस कंपनी ने? नोकिया ने। थीम इसकी क्या है? Network as a sensor. Theme आप छोड़ भी सकते हैं, केवल और केवल इतना याद रखिए कि पहली सिक्स जी लैब जो है बेंगलुरु में स्थापित की है, किसने? नोकिया ने। प्रोजेक्ट उद्भव की बात करें तो दोस्तों इंडियन आर्मी ने इसकी शुरुआत की है। जो प्राचीन भारतीय सैन्य कौशल है दोस्तों, उसको पुनः उसको पुनर्जीवित करना और अपने अभ्यास में लाना इसका उद्देश्य है। जैसे बाहुबली वगैरह में जो युद्ध कौशल थे उनका इस्तेमाल करना, उस तरह की जो युद्ध पद्धतियां हैं उनको अपनाना इसका उद्देश्य है।
मुख्यमंत्री सुखाश्रय योजना की बात करें, हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई है। अनाथ और आश्रित दोस्तों जो बच्चे हैं, वृद्ध हैं और महिलाएं हैं, उनकी हेल्प करना इसका उद्देश्य है। किस क्षेत्र में? स्वास्थ्य, शिक्षा और रोजगार के क्षेत्र में। नाबार्ड की बात करें दोस्तों, सोशल बॉन्ड के जरिए इसने 1040 करोड़ रुपए जुटाए हैं, याद रखिएगा। बॉन्ड दोस्तों एक तरह का परिपत्र होते हैं, माफ़ कीजिएगा, एक तरह की सिक्योरिटी होते हैं जिनको जो लोग निवेश करना चाहते हैं उनमें वो उसको खरीद लेते हैं। तो नाबार्ड से इन बॉन्ड को इन लोगों ने खरीद लिया, ठीक है, कुछ पैसा देकर, जैसे 1040 करोड़ रुपए देकर खरीद लिया। लेकिन दोस्तों एक निश्चित अवधि के बाद जब ये बॉन्ड मैच्योर हो जाएगा तो नाबार्ड इनसे पुनः इसको खरीदेगा, तब दोस्तों ये इससे ज़्यादा पैसे में खरीदेगा। जैसे 1040 करोड़ रुपए में बेचा तो 1050 करोड़ में इसको खरीद लेगा। तो दोस्तों 10 करोड़ का फ़ायदा जो खरीदने वाले हैं उनको मिल जाएगा। तो 5 वर्ष के लिए जारी किया नाबार्ड ने। सामाजिक उद्देश्य वाली परियोजनाओं के लिए इस तरह का बॉन्ड जारी किया जाता है, निजी और व्यक्तिगत दोनों स्तरों पर जारी किया जाता है, याद रखिएगा। आवास, रोजगार, शिक्षा जैसे क्षेत्र जो हैं वो सामाजिक उद्देश्य रखते हैं, समझ जाइएगा। नाबार्ड की बात करें, 1982 में स्थापना हुई थी शिवरामन कमेटी के, कमेटी की अनुशंसा पर। मुक्ति दोस्तों क्या है? जेल बंदियों द्वारा बने उत्पादों की बिक्री हेतु ब्रांड लॉन्च किया है दोस्तों, किसने? नीतीश कुमार ने, याद रखिएगा। जो जेल में बंदी होते हैं दोस्तों, आपने देखा होगा जेल में कुछ उत्पादों का प्रोडक्शन भी होता है, उनको बेचने के लिए एक ब्रांड लॉन्च किया है नीतीश कुमार, एन के बोले तो नीतीश कुमार, उसका नाम है Mukti. R twenty one matrix M, या तो आर ट्वेंटी वन या फिर मैट्रिक्स एम, जो भी मिल जाए उस, वो क्या है? मलेरिया वैक्सीन है। डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंड कर दिया है फॉर इलाज, इलाज में इस्तेमाल करने के लिए इसको रिकमेंड कर दिया है। बनाया किसने है? ऑक्सफोर्ड ने बनाया है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने मिल के बनाया है ऑक्सफोर्ड के साथ। दूसरी वैक्सीन दोस्तों कौन है? मर्क्यूरिक्स। मर्क्यूरिक्स दोस्तों ये भी डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंड कर दी थी पहले ही, याद रखिएगा। तो मर्क्यू मास्क्यूरिक्स और मल और आर ट्वेंटी वन दोनों मलेरिया से संबंधित हैं, मास्क्यूरिक्स। यूएई और इंडिया की बात करें, वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए दोनों देशों के बीच समझौता हुआ है। वित्तीय समावेशन आप लोग जानते ही हैं, गांव के बुधई और ननकऊ को भी उठा के बैंक से जोड़ देना वित्तीय समावेशन कहलाता है। नेशनल पेंशन स्कीम वरीयता इंडेक्स दोस्तों HDFC बैंक ने जारी किया है, ऐसा करने वाली ये पहली संस्था बनी है। इंडिया जापान फंड की बात करें दोस्तों, NIIF national investment infrastructure fund और दोस्तों JICA Japan international cooperative agency, इन दोनों एजेंसियों ने एक फंड बनाया है दोस्तों जिसमें उनचास प्रतिशत हिस्सेदारी किसकी है, NIIF की, जो कि भारत का है। शेष हिस्सेदारी दोस्तों इक्यावन प्रतिशत किसकी है, जीका की है। तो यह फंड तैयार किया है, साठ करोड़ का फंड है। इन्वायरमेंट और सीसी बोले तो क्लाइमेट चेंज के क्षेत्र में परस्पर मिलकर इसकी मदद लेंगे। पटना मेट्रो में भी जीका ने पैसा लगाया है, ये भी याद रखिएगा। लोहनल झील दोस्तों सिक्किम में बाढ़ का कारण बनी है, इसीलिए ये चर्चा में रही है। सिक्किम में जो दोस्तों लोहनल झील है, इसने इसमें जो है दोस्तों बादल फटने की घटना हुई और जल स्तर बढ़ गया और यह जल जो है तीस्ता नदी में जाके बाढ़ का कारण बना। प्रेम सिंह तवांग वहाँ के सीएम हैं। छत्तीसवें संविधान संशोधन जो कि 1975 में हुआ था, इसको राज्य का दर्जा दिया गया था। बत्तीस लोकसभा सीटें हैं सिक्किम में, ये भी याद रखिएगा। लोहनल झील। मध्य प्रदेश की बात करें, गवर्नमेंट जॉब में महिलाओं को 35 प्रतिशत आरक्षण देने के कारण ये चर्चा में रहा है। पंचायत चुनाव में 50 प्रतिशत आरक्षण देने वाला मध्य प्रदेश पहला राज्य पहले ही बन चुका है, याद रखिएगा। अब सरकारी नौकरियों में 35 प्रतिशत रिजर्वेशन देने की व्यवस्था कर दी है। अब बात करें मिमेटिक एंजाइम दोस्तों, अपशिष्ट जल उपचार हेतु एक एंजाइम है। एंजाइम आप लोग जानते ही हैं, एक कैटालिस्ट होता है जो अभिक्रिया की दर को बढ़ा देते हैं, तो ये विघटन की दर को बढ़ा देते हैं। माफ़ कीजिएगा, अपशिष्ट जल का उपचार उपचार करने के लिए ये एंजाइम है और उपचार में जो बैक्टीरिया हैं उनको ख़त्म करने की दर को बढ़ा देता है ये एंजाइम। आईआईएससी बेंगलुरु ने इसका निर्माण किया है। इससे पहले दोस्तों पेट 46 नामक बैक्टीरिया को भी, एंजाइम को भी हम लोग पढ़ चुके हैं। ये क्या करता है दोस्तों, जो पेट है जो कि बोतलों को बनाने में इस्तेमाल होता है, इसको ख़त्म करने के लिए बनाया गया है पेट 46। महेंद्र सिंह धोनी की बात करें दोस्तों, जियो मार्ट का इनको ब्रांड एम्बेसडर, बीए का मतलब ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। स्वराज फैट, स्वराज ट्रैक्टर का भी इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, इसको हम पहले पढ़ चुके हैं। बर्ड स्पेस वीक दोस्तों चार से लेकर दस अक्टूबर तक के, चार से लेकर दस अक्टूबर को जो है स्पेस वीक के रूप में मनाया गया, वर्ल्ड स्पेस वीक के रूप में। स्पुतनिक जो पहला रॉकेट था दोस्तों, दुनिया का पहला रॉकेट था जो यूएसएसआर जो कि रूस का पुराना नाम है, इसने लॉन्च किया था उन्नीस सौ सत्तावन में। उसी की याद में वर्ल्ड स्पेस वीक मनाया जाता है चार से लेकर दस अक्टूबर के बीच। नेशनल स्पेस डे दोस्तों तेईस अगस्त को मनाया जाता है भारत में, आपको पहले भी बता चुका हूँ। दो अक्टूबर की बात करें, गांधी जी और एलबीएस मतलब लाल बहादुर शास्त्री की जयंती है। दो अक्टूबर को अहिंसा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर जो कि गुजरात में है, यहाँ पर गांधी जी का जन्म हुआ था और तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को इनकी हत्या हो गई थी। कहाँ पर, ये याद रखिएगा विशेष रूप से, बिड़ला हाउस नई दिल्ली। और इनकी समाधि दोस्तों कहाँ, राजघाट। राज मतलब ये राम राज की बात करते थे, ठीक है, महात्मा गांधी राम राज की बात करते थे, तो ऐसे ही याद रखिएगा राजघाट। एलबीएस की बात करें दोस्तों, इनका जन्म दो अक्टूबर उन्नीस सौ चार को हुआ था। दूसरे पीएम हैं दोस्तों भारत के नेहरू के बाद। उन्नीस सौ छियासठ में इनकी मौत हो गई थी संदिग्ध परिस्थितियों में, संदिग्ध कारणों से दोस्तों। क्रॉस का मतलब मौत हो गई, निधन हो गया। इनकी थीम, इनकी जो समाधि है दोस्तों वो विजय घाट के नाम से जानी जाती है। तो दोस्तों बहादुर लाल बहादुर हैं दोस्तों, और बहादुर क्या करते हैं, विजय को प्राप्त करते हैं, तो इनकी जो समाधि है वो विजय घाट के नाम से जानी जाती है। और दोस्तों एक अक्टूबर को एक तारीख एक घंटा एक साथ, ये पहल जो है दोस्तों एम के बी बोले तो मन की बात में मोदी जी ने इसकी घोषणा की थी। आपने देखा होगा एक वीडियो भी आई थी, कोई देसी पहलवान था, उसके साथ मोदी जी ने एक घंटा श्रमदान किया था। तो ये मन की बात का एक सौ पाँचवा एपिसोड था, ये जरूर याद रखिएगा। सस्त्रा रामानुजम अवार्ड दोस्तों गणित क्षेत्र में दिया जाता है। रामानुजन को आप सभी जानते हैं। रुइक्सियांग, रुइक्सियांग दोस्तों अमेरिका के हैं, कैलिफोर्निया में प्रोफेसर हैं दोस्तों। इनको गणित के क्षेत्र में विशिष्ट कार्य के लिए यह पुरस्कार दिया गया। नारी शक्ति बंधन अधिनियम की बात करें दोस्तों, आप सभी जानते होंगे इसको। उनतीस सितंबर दो हज़ार तेईस को मुर्मू ने हस्ताक्षर कर दिए हैं, राष्ट्रपति जी ने हस्ताक्षर कर दिए हैं। जब हस्ताक्षर हो जाते हैं तो जो बिल है दोस्तों वो क्या हो जाता है, बिल एक्ट बन जाता है, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये एक सौ छठवां एक्ट बन गया, याद रखिएगा। एक सौ अट्ठाईसवां संविधान संशोधन बिल था, ये दोनों क्रम याद रखिएगा। एक सौ पाँचवा दोस्तों आप सभी जानते हैं ओबीसी आयोग से संबंधित है, और एक सौ चारवां जो है दोस्तों आंग्ल इंडियन से संबंधित है, जिनको उनके आरक्षण से संबंधित है दोस्तों। आंग्ल इंडियंस दोस्तों, जो मनोनयन होता है उनका लोकसभा में, आंग्ल इंडियन से संबंधित है। और 103वां जो है दोस्तों वो ई डब्ल्यू एस से संबंधित है, ये भी याद रखिएगा। फिर आर्टिकल एक सौ एक सौ ग्यारह के अनुसार हस्ताक्षर किए, आप सभी जानते हैं। आर्टिकल 368 के तहत यह काम हुआ है दोस्तों, जिसमें संविधान संशोधन, ऐसे इसका मतलब संविधान संशोधन का उल्लेख है। लोकसभा, विधानसभा के साथ साथ दिल्ली विधानसभा, जित लोकसभा उसके साथ साथ राज्यों की विधानसभाओं में और दिल्ली विधानसभा में महिलाओं को 33% आरक्षण दिया जाएगा अगले 15 वर्षों तक। निबंध में महिला सशक्तिकरण की दिशा में उठाए गए कदम के रूप में हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मोहम्मद मुइज्जू जो हैं दोस्तों, मालदीव के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं, चाइना के समर्थक हैं दोस्तों। मालदीव की बात करें तो राजधानी कैपिटल जो है इसकी माले है। माल खाकर मौज करने वाले कौन हैं? मुइज्जू। माल का मतलब मालदीव, मौज का मतलब मुइज्जू, भूलेंगे नहीं। संकल्प सप्ताह की बात करें दोस्तों, 3 से 9 अक्टूबर के बीच मनाए जाने की घोषणा की गई मोदी जी के द्वारा। कहाँ से? भारत मंडपम से। 500 आकांक्षी ब्लॉकों में इसको मनाया जाएगा संकल्प सप्ताह को। काम क्या होगा दोस्तों? प्रत्येक दिन नए विकास को समर्पित होगा। प्रत्येक दिन जो है दोस्तों नए विकास को समर्पित होगा। कुछ ऐसे आइडियाज जनरेट किए जाएंगे, ऐसे विचार तैयार किए जाएंगे जो किसी नए विकास को बढ़ावा दे सकें। निपर क्या है दोस्तों? National Institute of Pharmaceutical Education and Research. इसकी स्थापना गांधीनगर में की गई है। उद्घाटन इसका एएस मतलब अमित शाह ने किया है। पीटीआई की बात करें दोस्तों, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया इसकी फुल फॉर्म है। इसके नए अध्यक्ष शांता कुमार बनाए गए हैं। पीटीआई की स्थापना 1947 में हुई थी। पीआईबी के अध्यक्ष दोस्तों मनीष देसाई बनाए गए हैं, ये आपको पिछली क्लास में बनाया था। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो इसकी फुल फॉर्म होती है। अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी दिवस 1 अक्टूबर को मनाया जाता है। गैस पाइपलाइन की बात करें, मोदी जी ने घोषणा की है महेसाणा से बठिंडा और गुरदासपुर के बीच में। महेसाणा गुजरात में है, बठिंडा और गुरदासपुर दोनों पंजाब में है। तो गैस पाइपलाइन बिछाने की बात कही है मोदी जी के द्वारा। और दोस्तों यूरिया गोल्ड की भी बात कही है। ये यूरिया गोल्ड की घोषणा पहले ही कर चुके हैं दोस्तों राजस्थान से Modi ji. Urea gold sulphur coated urea है, ये भी याद रखिएगा। चूँकि सल्फर का कलर पीला होता है इसलिए उस यूरिया को सल्फर, उस यूरिया को यूरिया गोल्ड नाम दिया गया। आज मामला ज़्यादा फंस रहा है दोस्तों, दरअसल आज व्रत है तो हमें लग रहा है कि संतुलन बन नहीं पा रहा है अच्छे से, दिमाग का और जुबान का। सीएम निर्माण श्रमिक सहायता योजना छत्तीसगढ़ में शुरू की गई। विनिर्माण क्षेत्र में जो श्रमिक संलग्न हैं उनको प्रतिमाह पेंशन दी जाएगी, याद रखिएगा। साइकिलिंग ट्रैक की बात करें, शुरुआत इसकी हैदराबाद, एच बी डी का मतलब हैदराबाद है, यहाँ पर शुरुआत की गई है। साइकिलिंग ट्रैक मतलब एक अलग से ट्रैक होगा साइकिल का। सोलर रूप, रूप नहीं दोस्तों रूफ है, छत की बात हो रही है, तो उसकी छत जो है वो सोलर पैनलों से ढकी रहेगी। देश का पहला ऐसा साइकिलिंग ट्रैक होगा दोस्तों जो सोलर रूफ से लैस होगा। और दोस्तों पहला गांव ऐसा कौन सा है जो सोलर एनर्जी से चलता है भारत का? मोढेरा, जो कि गुजरात का है। और पहला शहर जो है दोस्तों वो सांची है, सोलर सिटी सांची है, सोलर विलेज मोढेरा। उन्नीसवें एशियन गेम्स की बात करें, टी ट्वेंटी में मैक्सिमम स्कोर किया है दोस्तों तीन सौ स्कोर। किस देश की टीम ने? तो नेपाल की टीम ने मंगोलिया को हराकर। तो एशियन गेम्स पे आपको एक वीडियो बना दी है, उसी को देख लीजिएगा, पूरा कवर हो जाएगा। थिरके स्कूल दोस्तों अवकाश के दिन भी स्कूलिंग की घोषणा की है, मतलब अवकाश के दिन भी बच्चों को कुछ अलग से कौशल सिखाए जाएंगे। केरल में शुरुआत की गई है बाई कुटुंब श्री एन बी एफ सी। दोस्तों कुटुंब श्री आप लोग जान ही रहे हैं, एन बी एफ सी है, नॉन banking फाइनेंशियल कारपोरेशन है दोस्तों, जो ऋण प्रदान करता है, याद रखिएगा। याओगन दोस्तों क्या है? चाइना का जासूसी सैटेलाइट है, सी एच का मतलब चाइना है। लॉन्ग मार्च रॉकेट आप सभी जानते हैं चाइना का ही रॉकेट है, जैसे फाल्कन नाइन है ना स्पेस एक्स का, उसी तरह से चाइना का है कौन सा? लॉन्ग मार्च। तो इसका इसने सफल परीक्षण किया है। ओरोन इजराइल का एयरक्राफ्ट है जो जासूसी है, आपको पिछली क्लास में बताया है। स्वावलंबन टू पॉइंट ओ दोस्तों क्या है? नौसेना का एक सेमिनार है, भारत मंडपम में इसका आयोजन हुआ। भारत मंडपम आप सभी जानते हैं नई दिल्ली में है। नवाचार और स्वदेशीकरण को बढ़ावा देना उसका उद्देश्य रहा है। सी आर I I I O for good. जी हाँ दोस्तों, आईसीसी, बीसीसीआई, यूनिसेफ और शिक्षा मंत्रालय की एक पहल है ड्यूरिंग आईसीसी वर्ल्ड कप। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जानते हैं आईसीसी वर्ल्ड कप की शुरुआत हो चुकी है। तो किस तरह से क्रिकेट का यूज शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे क्षेत्रों में किया जाए, यही इस पहल का उद्देश्य है। क्राई ओ, ठीक है, क्राई का मतलब क्रिकेट, सी आर का मतलब क्रिकेट है। म्यूरा वन दोस्तों क्या है? यूरोप का रीयूजेबल रॉकेट है दोस्तों, इसका सफल परीक्षण हो चुका है, स्पेन का है, याद रखिएगा। यूरोप का पहला, ये भी याद रखिएगा, रीयूजेबल। दोस्तों अक्सर रॉकेट क्या होता है, जो पेलोड उस पर रहता है उसको ऊपर तक उठा के छोड़ देता है, उससे अलग हो जाता है। जब हमारे गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर निकल जाता है तो ये चीज़ अपने आप आगे बढ़ने लगती है। और इसमें आप सबको बताया भी है, प्रोपल्सन मॉड्यूल भी लगे होते हैं, उनसे कंट्रोल होता है। तो ये जो रॉकेट है ये छूट के गिर जाता है, अक्सर महासागरों में गिरा लिया जाता है, लेकिन इसका पुनः इस्तेमाल नहीं हो सकता। तो ये म्यूरा कैसा है? ये रीयूजेबल रॉकेट है। बाल्कन 2020 दोस्तों दुनिया का पावरफुल लेजर बनाने का प्रोजेक्ट है। कहाँ का है दोस्तों? यूके का, यूनाइटेड किंगडम का। लेजर की फुल फॉर्म पूछ ली जाती, light amplification by stimulated emission of radiation, ये भी याद रखिएगा। रघु श्रीनिवासन की बात करें, बी आर ओ ब्रो के नए अध्यक्ष, बी आर ओ का मतलब बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन दोस्तों, ये गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। बॉर्डर पर जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करता है, सड़कों का निर्माण करता है, जैसा कि नाम से विदित है बॉर्डर रोड। स्थापना इसकी 1960 में हुई थी। हेडक्वार्टर इसका शिमला बिमला दे दिया जाएगा, लेकिन नहीं, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। वर्ल्ड रोड कांग्रेस का आयोजन दोस्तों चेक गणराज्य में हुआ है। इसकी राजधानी प्राग है। चेक गणराज्य आप जानते ही हैं, यूरोपीय देश है, लैंडलॉक्ड देश है। इसकी थीम क्या थी? फिर से एक साथ, वर्ल्ड रोड कांग्रेस। कोविड के दौरान दोस्तों अलग-अलग हो गए थे लोग, लेकिन इस बार इसका आयोजन हुआ तो कह रहे हैं कि फिर से एक साथ। वन फोर्स वन डिस्ट्रिक्ट दोस्तों, ओ एफ ओ डी नीति मणिपुर ने जारी की है। आप सभी जानते हैं मणिपुर जल रहा है। एक जिले हेतु एक बल, ठीक है, एक विशेष बल नियुक्त कर दिया जाएगा जिसका काम एक जिले में ही रहेगा, तो वो अच्छे से काम करेगा। तो इस तरह की व्यवस्था करने वाला राज्य मणिपुर बना है, याद रखिएगा। एम एन पी का मतलब मणिपुर। इस तरह की ही एक पहल O D O F, O D O P, one district one product, इस तरह की नहीं दोस्तों, लेकिन इसके जैसी है, मतलब नाम जैसा है। ओडीओपी एक जिला एक उत्पाद यूपी की परियोजना है, याद रखिएगा। हुस क्या है दोस्तों? साउथ ईस्ट एशिया की पहली हाई स्पीड ट्रेन है, चाइना ने इंडोनेशिया में लॉन्च की है। इंडो का मतलब इंडोनेशिया। किसने लॉन्च की? बाई जोको विडोडो। जोको विडोडो दोस्तों इंडोनेशिया के राष्ट्रपति हैं। बी आर आई के तहत दोस्तों बॉर्डर रोड इनिशिएटिव दोस्तों आप सभी जानते हैं, चाइना की पहल है जिसके तहत वो अपने आप को देश, अपने आप को विश्व के कई देशों से जोड़ना चाहता है और अपने सामान और सेवाओं को निर्यात करना चाहता है समंदर के माध्यम से, सड़कों के माध्यम से। सेशेल्स की बात करें दोस्तों, इंडिया के ईसी बोले तो इलेक्शन कमी, कमीशन के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। आर के बोले तो राजीव कुमार और डैनी, सेशेल्स के जो इलेक्शन कमिश्नर हैं वो डैनी हैं। परस्पर चुनाव के मामले में परस्पर सहयोग करना इसका उद्देश्य है। सिंगापुर से भी इस तरह का एमओयू हो चुका है, याद रखिएगा। ए आई बी डी दोस्तों क्या है? Asia Pacific, Asia Pacific Institute for Broadcasting Development. इसकी तीसरी बार भारत को अध्यक्षता मिल गई है, इसलिए महत्वपूर्ण है। हेडक्वार्टर इसका कुआलालंपुर, कुआलालंपुर दोस्तों मलेशिया की राजधानी है। पोर्ट लुई दोस्तों मॉरिशस की राजधानी है। इसी में इसके एक सम्मेलन के दौरान भारत को ये अध्यक्षता सौंपी गई। काम इसका क्या है दोस्तों? ब्रॉडकास्टिंग, जो टीवी वगैरह ये सब चीज़ें इस पर रिलीज होती हैं, इनका नियमन और विनियमन करना इसका उद्देश्य है। संप्रीति 11 दोस्तों क्या है? इंडिया और बांग्लादेश के बीच सैन्य अभ्यास है, ग्यारहवें क्रम का है, याद रखिएगा। उमरोई, उमरोई दोस्तों मेघालय में, एमजीएल का मतलब मेघालय है, वहाँ पर इसका आयोजन हुआ। इसके साथ ही बांग्लादेश के साथ एक और सैन्य अभ्यास है बोंगो सागर, ये भी याद रखिएगा, बांग्लादेश और भारत के बीच होता है। ग्लोबल इंडियन अवार्ड 2023 दोस्तों सुधा मूर्ति को दिया गया। ये पहली भारतीय महिला हैं जिन्होंने यह पुरस्कार प्राप्त किया है। साहित्य और परोपकार के क्षेत्र में अपना विशिष्ट योगदान देने के लिए यह पुरस्कार लोगों को दिया जाता है, कनाडा की ओर से दिया जाता है, ये भी याद रखिएगा। एन आर नारायणन, नारायण की पत्नी है दोस्तों, जो कि इंफोसिस के प्रमुख हैं। एन आर नारायण दोस्तों मजे की बात यह है कि एन आर नारायण को भी यह पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। तब ये दोनों जो हैं दोस्तों एक ऐसे कपल बन गए हैं जिन्होंने जो विश्व के पहले कपल हो गए जिन्होंने यह पुरस्कार प्राप्त किया है। मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना दोस्तों असम में शुरुआत की गई। लोक सेवकों को स्वास्थ्य बीमा का क्लेम तुरंत प्रदान करने की योजना है दोस्तों, और उनको विशेष सुविधा ये दी गई कि वो किसी भी हॉस्पिटल में इलाज कराएँ तो बिना लाग लपेट के उनको तुरंत इसका फ़ायदा मिल जाएगा, तुरंत ही उनका क्लेम मिल जाएगा। इसमें पेंशन भोगी भी शामिल हैं, ये भी याद रखिएगा। शोर टेम्पल दोस्तों बात करें इंडिया का पहला ग्रीन एनर्जी से चलित आर्कियोलॉजिकल साइट बन गया है। महाबलीपुरम तमिलनाडु में स्थित है। विष्णु और शिव को समर्पित है, याद रखिएगा। मोढेरा जो है दोस्तों पहला सोलर विलेज है, पहला सोलर सिटी भारत का कौन सा है? सांची मध्य प्रदेश में है। Konark sun temple, S T का मतलब सन टेम्पल, पहला सोलर टेम्पल है, ये भी याद रखिएगा। सोलर एनर्जी से चलित टेम्पल। अभ्यास चक्रवात की बात करें, नौसेना का अभ्यास है, गोवा में इसका आयोजन हुआ। आपदा राहत और सहायता किस तरह से सुनिश्चित हो चक, हो सके, यही इसका उद्देश्य रहा है। महाराष्ट्र का काजू दोस्तों, इसको जीआई टैग मिला है। जीआई टैग आप सभी जानते हैं दस वर्षों के लिए दिया जाता है, पेटेंट बीस वर्षों के लिए दिया जाता है, ये भी याद रखिएगा। काजू उत्पादन में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? तो महाराष्ट्र, ये भी याद रखिएगा। मक्का उत्पादन में दोस्तों मक्का का लगा है दोस्तों तो कर्नाटका हो गया है। आप सभी को इस पर एक वीडियो दे दी है पूरी, जो भी फसलें हैं उनके उत्पादन से संबंधित एक वीडियो दे दी है, यहाँ से एक प्रश्न जरूर पूछ लिया जाता है। बाजरा की बात करें दोस्तों, बाजरा में अंत में क्या लगा है? रा, तो राजस्थान दोस्तों पहले स्थान पे है, ये भी याद रखिएगा। राजस्थान बाजरा उत्पादन में पहले स्थान पे है। दूध उत्पादन में भी राजस्थान पहले स्थान पे है, ऊन उत्पादन में भी पहले स्थान पे है, ये भी याद रखिएगा। कृषि विज्ञान कांग्रेस की बात करें दोस्तों, कोच्चि में इसकी शुरुआत हुई। पुरुषोत्तम रूपाला जो भारत के डेयरी मंत्री हैं, डेयरी और पशुपालन मंत्री पुरुषोत्तम रुस्पा, अरे यार रुस्पाला नहीं, पुरुषोत्तम रूपाला, जो पालनहार हैं किसके? पशुओं के। कृषि क्षेत्र में नवाचार को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। टोटो दोस्तों क्या है? पश्चिम बंगाल की भाषा है, विलुप्त होने की कगार पर है, इसलिए इसके संरक्षण हेतु टोटो बंगाली अंग्रेजी को लेकर एक डिक्शनरी लॉन्च की है पश्चिम बंगाल ने, याद रखिएगा। मैरोंग सुरंग दोस्तों जम्मू कश्मीर के रामबन में इसकी शुरुआत हुई। रामबन से याद आया दोस्तों, पिछली क्लास में आपको बताया कि रामबन के शहद शहद को जीआई टैग दिया गया है। रामबन शहद जम्मू कश्मीर का है। ये मैरोंग सुरंग जो है दोस्तों एन एच फोर फोर मार्ग पर बनाई गई है, तीन सौ पचानवे मीटर इसकी लंबाई है।
स्पेक्स 2020 दोस्तों क्या है? डब्ल्यू एच ओ की एक पहल है। आँखों की देखभाल किस तरह से की जाए, यही इस पहल का उद्देश्य है। इससे पहले इराक को दोस्तों डब्ल्यू एच ओ ने ट्रेकोमा मुक्त बनाया है, ट्रेकोमा मुक्त घोषित किया है। डब्ल्यू एच ओ की बात करें, हेडक्वार्टर इसका जिनेवा में है। ठीक है, 1948 में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी याद रखिएगा। समक्का सरक्का विश्वविद्यालय दोस्तों जनजातीय विश्वविद्यालय है, तेलंगाना में स्थापित किया जा रहा है, केंद्रीय विश्वविद्यालय है। समक्का मलक्का, अरे यार, समक्का और सरक्का, समक्का सरक्का जो है ये मेला है दोस्तों, तेलंगाना में लगता है, इसीलिए इसका नाम समक्का सरक्का विश्वविद्यालय रखा गया है। और इसमें जो है दोस्तों ट्राइब्स हिस्सा लेते हैं, ट्राइब्स का ये मेला है, ये भी याद रखिएगा। कर्नाटका जो है दोस्तों 33% आरक्षण ओबीसी वर्ग को देने वाला राज्य बन गया है स्थानीय चुनावों में। भक्त वत्सल आयोग की सिफारिश पर कर्नाटका सरकार ने ये कदम उठाया है। ठीक है, कर्नाटका सरकार ने चीफ जस्टिस रहे हैं भक्त वत्सल, ये भी याद रखिएगा। एस आर के बोले तो शाहरुख खान की बात हो रही है। मुंबई पुलिस ने इनको बाई प्लस सुरक्षा दी है, जिसमें 11 पुलिसकर्मी इनके साथ रहते हैं, इसमें एक दो कमांडो भी रहते हैं। सुरक्षा प्रदान क्यों की दोस्तों, इनकी फिल्मों को लेकर और भी जो भी विवाद हैं उनको लेकर किसी ने इनको जान से मारने की धमकी दी, इसलिए इनको यह सुरक्षा दी गई है। 5 राज्यों में चुनाव की बात करें दोस्तों तो 7 से 30 नवंबर के बीच कराए जाएंगे। चुनाव आयोग ने इनकी घोषणा कर दी है। कहाँ कहाँ? राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मिजोरम। घोषणा के साथ ही दोस्तों आचार संहिता लागू हो जाती है, याद रखिएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इसकी घोषणा करता है। और राज्य में दोस्तों चुनाव की संस्तुति कौन, चुनाव की दोस्तों अनुशंसा कौन करता है तो राज्यपाल करता है, ये भी याद रखिएगा। घोषणा, घोषणा ईसीआई करता है। 324 से 329 के बीच ईसीआई इलेक्शन कमीशन का उल्लेख है दोस्तों, और उससे संबंधित जो प्रावधान है वो इन्हीं अनुच्छेदों में दिए गए हैं। भाग पंद्रह, पंद्रह पोलिंग, पोलिंग का मतलब चुनाव दोस्तों, तो भाग 15 जो है पोलिंग से संबंधित है, संविधान का भाग 15। इकसठवां एस एस का मतलब संविधान संशोधन है। इस संविधान संशोधन के तहत दोस्तों जो मतदान की आयु थी, मतदाता की आयु थी दोस्तों, वो 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। 1989 में ये एक्ट प्रभावी हुआ था। तो इस तरह से दोस्तों हमने 1 से लेकर 10 अक्टूबर तक के करंट अफेयर्स को कंप्लीट किया है। जो भी समस्या हो आप कमेंट कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, यदि कंटेंट अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। अपने चित्त, चित्र और चरित्र तीनों को पवित्र बनाइए। माता-पिता की खूब सेवा कीजिए दोस्तों, उनको याद रखिए।
उनको अपने दिल में संजोइए। धन्यवाद।